Good morning students, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में कुषाणों की संस्कृति एवं समाज के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, कुषाणों के बारे में जानकारी के जो स्रोत हैं उनके बारे में हम पहले वाले वीडियो में पढ़ चुके हैं। तो आप प्ले लिस्ट में जाके और जो कुषाण वंश है उसको आप देख सकते हैं, उससे संबंधित जानकारी आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, Facebook पे आप लाइक शेयर करें ताकि आपको और आप अपने आपके फ्रेंड्स को भी एग्ज़ाम की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण टॉपिक है वो प्राप्त हो सके। और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले। और हम हमारे वीडियो में जो भी सॉरी हम हमारे YouTube channel India old days पे जो भी वीडियो डालते हैं वो सारे के सारे इतिहास विषय से संबंधित हैं और एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। ठीक है, तो देखिएगा, बिना समय गंवाए हम पढ़ते हैं कुषाणों की संस्कृति एवं समाज। कुषाण काल में भारतीय समाज का मूल ढांचा अपरिवर्तित रहा। ठीक है, परंपरागत वर्ण व्यवस्था पर विदेशियों के आक्रमण से गंभीर खतरा उत्पन्न हो गया। इसका सामना करने के लिए सामाजिक व्यवस्थाकारों ने उन्हें अपनी व्यवस्था के अंतर्गत स्थान दिया। परंपरागत चार वर्णों का आधार जन्म बन गया। ठीक है, तो चार वर्ण कौन से थे? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। इनका आधार है वह जन्म बन गया था, अर्थात जो जिस वर्ण में जन्म लेगा वह उसी वर्ण का होगा। तथा बहुसंख्यक पेशेवर जातियों की उत्पत्ति हो गई। विभिन्न श्रेणियां भी क्रमशः संकुचित होकर कठोर जातियों में परिणत हो गई। कृषि, व्यापार, वाणिज्य की प्रगति के परिणाम स्वरूप समाज के निम्न वर्गों की दशा में सुधार हुए तथा अंतिम दो वर्णों वैश्य तथा शूद्र का अंतर काफी कम हो गया। शक, कुषाण आदि विदेशी जातियों को स्मृतिकारों ने व्रात्य क्षत्रिय कहकर वर्ण व्यवस्था में स्थान दे दिया। कुषाण युगीन शिल्पों तथा मूर्तियों की वेशभूषा से तत्कालीन समाज के वस्त्राभूषण की जानकारी होती है। निष्कर्ष के तौर पर यह कहा जा सकता है कि आम जनता का जीवन सुखी एवं सुविधापूर्ण था। आर्थिक समृद्धि, व्यापार वाणिज्य की प्रगति। देखिएगा, कुषाण काल में आर्थिक समृद्धि और व्यापार वाणिज्य की प्रगति हुई थी। भारत पर लगभग दो शताब्दियों तक कुषाणों का शासन बना रहा। आर्थिक दृष्टि से यह सर्वाधिक समृद्धि का काल माना जा सकता है। कुषाणों ने प्रथम बार एक अंतर्राष्ट्रीय साम्राज्य की स्थापना की थी। इसके पूर्व में चीन तथा पश्चिम में पार्थिया के साम्राज्य स्थित थे। इस काल में आर्थिक जीवन की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है भारत का मध्य एशिया तथा पाश्चात्य विश्व के साथ घनिष्ठ व्यापारिक संबंध की स्थापना। ठीक है, तो कुषाण काल की जो सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है आर्थिक जीवन की, वो क्या है? भारत का मध्य एशिया तथा पाश्चात्य विश्व के साथ घनिष्ठ व्यापारिक संबंध की स्थापना। कुषाणों ने चीन से ईरान तथा पश्चिमी एशिया तक जाने वाले रेशम के मार्ग को अपने नियंत्रण में रखा, क्योंकि यह उनके साम्राज्य से होकर गुजरता था। यह मार्ग उनकी आमदनी का सबसे बड़ा स्रोत था, क्योंकि इससे जाने वाले व्यापारी बहुत अधिक कर देते थे। इस सिल्क व्यापार में भारतीय व्यापारियों ने बिचौलियों के रूप में भाग लेना प्रारंभ कर दिया। इसके फलस्वरूप उत्तर पश्चिमी भारत एक अत्यंत समृद्ध व्यापारिक केंद्र के रूप में विकसित हो गया। इस समय रोम साम्राज्य का भी उदय हो रहा था। रोम तथा पार्थिया के बीच संबंध अच्छे नहीं थे, अतः चीन के साथ व्यापारिक संबंध की पुष्टि करते हैं तथा प्लिनी भारत को बहुमूल्य पत्थरों एवं रत्नों का प्रमुख उत्पादक बताता है। उसके विवरण से पता चलता है कि रोम प्रतिवर्ष भारत से विलासिता की सामग्रियां मंगवाने में 10 करोड़ सेस्टर्स व्यय करता था। वह अपने देशवासियों की इस अपव्ययिता के लिए निंदा करता है। विलासिता सामग्रियों के बदले में भारत रोम से बड़ी मात्रा में स्वर्ण मुद्राएं उपलब्ध करता था। पेरिप्लस से भी इस विवरण की पुष्टि होती है। इसके अनुसार भारत से मसाले, मोती, मलमल, हाथीदांत की वस्तुएं, औषधियाँ, चंदन, इत्र आदि बहु बहुतायत में रोम पहुँचते थे। इनके बदले रोम का सोना भारत आता था। ठीक है, भारत में रोम के स्वर्ण सिक्के मिलते हैं। रोम के निवासियों का भारतीय सामग्रियों के प्रति गहरा आकर्षण था। रोमन युवतियां भारतीय मोती के गहने धारण करती थी तथा महिलाएं मलमल की साड़ियों की दीवानी थी। कुषाणकालीन भारत में व्यापार वाणिज्य के क्षेत्र में सिक्कों का नियमित रूप से प्रचलन था। कुषाणों के पास स्वर्ण का भारी भंडार था, जिसे उन्होंने मध्य एशिया के अल्ताई पहाड़ों एवं रोम से प्राप्त किया था। सिक्कों का प्रारंभ विम कडफिसेस के काल से हुआ तथा कनिष्क के समय तक आते आते भारी मात्रा में स्वर्ण मुद्राओं का निर्माण होने लगा। कुषाण सिक्के शुद्धता की दृष्टि से उत्कृष्ट हैं। इनका वजन 123 चौबीस ग्रेन है तथा इनमें स्वर्ण की मात्रा बानवे प्रतिशत थी। ठीक है, कालांतर में गुप्त शासकों ने इन्हीं के अनुकरण पे सिक्के चलवाए थे। उत्तर तथा पश्चिमोत्तर प्रदेशों में कुषाणों ने बड़ी मात्रा में तांबे के सिक्के प्रचलित करवाए थे। ऐसा लगता है कि सामान्य व्यवहार में इन्हीं का प्रयोग किया जाता था, जबकि विशेष लेन देन स्वर्ण सिक्कों में होता होगा। ठीक है, इस प्रकार कनिष्क का शासनकाल आर्थिक समृद्धि एवं संपन्नता का काल था। गंगा घाटी एवं मध्य एशिया के विभिन्न स्थलों की खुदाई से पता चलता है कि कुषाणकालीन नगरीकरण चरमोत्कर्ष पर था। मथुरा के पास सौंख नामक स्थलों की खुदाई से स्पष्ट होता है कि कुषाणकालीन भवनों के सात स्तर थे, जबकि गुप्तकालीन भवनों में केवल एक या दो ही स्तर थे। इस समय भवनों के निर्माण में पक्की ईंटों का प्रयोग किया जाता था। फर्श भी पक्की ईंटों की बनती थी तथा छतों में पक्के खपरेल लगाए जाते थे। सौंख में गली के दोनों ओर दुकानों की पंक्तियाँ मिली हैं। विविध स्थलों की खुदाई से प्राप्त में भौतिक अवशेषों से स्पष्ट है कि कुषाण काल भवनों, नगरों तथा सिक्कों की दृष्टि से अत्यंत समृद्ध था, जिसने अधिक सिक्के तथा उनके सांचे इस काल अर्थात ईसा पूर्व 200 से ईसा ईस्वी 200 में मिले हैं, उतने किसी अन्य काल में नहीं मिलते। विविध धातुओं से मुद्राएँ तैयार करना मौर्योत्तर नगरीय जीवन की खास विशेषता थी, जिसने रोम तथा मध्य एशिया से होने वाले व्यापार में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कुषाण काल आर्थिक दृष्टि से स्वर्ण युग था। इस समय बाह्य तथा आंतरिक दोनों व्यापार उन्नति पर थे। विविध शिल्पों एवं व्यवसायों का सम्यक विकास हुआ। व्यापार व्यवसाय में श्रेणियों की भूमिका महत्वपूर्ण रही। हुविष्क कालीन मथुरा लेख में आटा पीसने वालों की श्रेणी का उल्लेख मिलता है। शक लेखों तथा बौद्ध ग्रंथों में वर्णित श्रेणियाँ अवश्य ही कुषाण काल में भी सक्रिय रही होंगी। मथुरा नगर की स्थिति कुषाणों की दूसरी राजधानी जैसी थी। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने कुषाणों की जो आर्थिक व्यवस्था है, जो उनका समाज है, जो उनकी संस्कृति है, इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त की। ऐसे ही हम आ, आपको आगे भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करते रहेंगे, तो बने रहें YouTube channel India old age पे।